हालो एवरिवर्ण, वेलकम तो आवर यूट्यूब चैनल नीट यूजी इन तेल, पाइट साइज वीडियो फोर नीट यूजी, अगर अभी तक आपने चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें, अगले 10 मिनट में हम इस चैनल पर नीट यूजी पे बेस एक टोपिक है फोटो एलेक्रिक एफेक्ट डियूल नेचर ओफ मैटर और राडिएशन चैप्टर का उस पे बेस कुछ नुमेरिकल्स को डिसकस करेंगी अनकेडमी के प्लस सब्सक्रिप्शन पे आपको क्या मिलेगा बिटा, देली लाइफ क्लास मिलेगी इसमें आप एजुकेटर के साथ चैट कर सकते हैं, डिसकेशन में अगेज हो सकते हैं, अपने डाउट पूट सकते हैं, अपने पोल्स का अंसर दे सकते हैं स्ट्रक्चर्ड कोर्स होगा, इन लाइन विद दे स्लेबस अफ दा एक्जाम लाइव टेस्ट एंड क्विजिस होंगे, जिसके बाद आप अपनी परफोर्मेंस का डिटेल्ड एनालिसिस कर पाएंगे अनलिमिटेड एक्सेस होगा, अनलिमिटेड एक्सेस किसका, वंस आपने एक बार सब्स्क्रिप्चन ले लिया तो इंडिया जबेस्ट टोप एजुकेटर्स जो अनकेडमी के प्लैटफोर्म पे अविलेबल हैं आप उनकी live classes और recorded classes को अपने comfort के हिसाब से anytime from anywhere देख सकते हैं Iconic के subscription के अगर मैं बात करूँ, इसमें आपको all benefits of plus मिलेंगे उसके अलाबा personal coach मिलेगा one-on-one guidance के लिए study planner होगा, customized study plan होगा with bi-weekly reviews होगे in-depth test analysis होगा with personalized feedback to improve your time management and exam approach अगर हम बात करें 24th October से हमारे जो pricing है plus के course के one month का price 7,000, three month का 17,500, six month का 28,000, one year का 38,500, two year का 56,000 जैसे आप मेरा code यूज़ करते हो लाई वे भी आपको 10% fee में off मिलेगा one month की final fee 6,300, three month की 15,750, six month की 25,200, one year की 34,000, 650 and two year की 50,400 आइकोनिक की जो अगर मैं बात करूँ आइकोनिक कोर्स की six month की 38,000, one year की 65,000, two year की फी बन लेगा बट जैसे आप मेरा code यूज़ करते हो लाई वे भी आपको fee में 10% का off मिलेगा और आपकी six month की 34,200, one year की 58,500, two year की 90,000 ध्यान रखना है बटा मेरा जो referral code है देज लाई वे इस code का यूज़ करोगे तो आपको fee में 10% का off मिलेगा अनकेडमी लर्निंग अपको आपको प्ले स्टोर पे जाना है वहां पे डाउनलोड करना है इंस्टोल करना है उसके बाद इस पर आप अपना अकाउंट बनाएंगे इसके बाद अपने अकाउंट रजिस्टर करने के बाद आप इस एप के सारे features को access कर पाएंगे फिर अप अपनी comfort to requirement के according plus का subscription या iconic का subscription आज का जो हमारा topic है that is numericals part 4 on photoelectric effect पहला question देखता है क्या है बड़े ध्यान से देखना when a metal surface is illuminated by a monochromatic light of wavelength lambda then the potential difference required to stop the ejection of electrons is 3V when 3V when the same surface is illuminated by light of wavelength 2 lambda then the potential difference required to stop the ejection of electron is V then for photoelectric effect the threshold wavelength for metal surface will be आपको ये बतानी है options आपको दी हुई है आप देख सकते हो question में दिया हुआ है जब आपने wavelength lambda डाली है तो stopping potential 3V है और जब आपने wavelength 2 lambda डाली है तो stopping potential V हो गई आपको threshold wavelength का मत्तब lambda note निकाला है क्या निकालना है बिठा lambda note निकाला है अब बड़े ध्यान से समझेंगे यहां पर करना कैसे है hc by lambda is equal to hc by lambda note plus 3V on the same line hc by 2 lambda is equal to hc by lambda note plus V जो जो दिया हुआ है मैंने उसको use किया है उसको use करने के बाद मेरा यह result आ गया मैं क्या करता हूँ इसको 3 से multiply करके minus कर देता हूँ तो जैसी करूँ आई हो गया 3 hc by 2 lambda is equal to 3 hc by lambda note plus 3V यह बचा hc by lambda is equal to hc by lambda note plus 3V आप इनको आपस में minus कर लो जैसे ही minus करोगे यह ऐसे होगे तो यह हो गया 1 by 2 hc by lambda is equal to 2 hc by lambda note hc से hc cancel यह आगया 1 by 4 lambda is equal to 1 by lambda note 1 by 4 lambda is equal to 1 by lambda note so sure lambda note will be equal to 4 lambda जो आपको threshold wavelength निकालनी थी वो 4 lambda आ गई तो आपका answer आगया 4 lambda 3rd option will be your answer अब हम आ जाते है next question पे next question is बड़े ध्यान से समझना है बेटा next question को a photo metal is illuminated by wavelength light of wavelength lambda 1 and lambda 2 respectively किरा एक को lambda 1 से और lambda 2 से हमने इसको illuminate किया lambda 1 से और lambda 2 से जब lambda 1 से किया तो maximum kinetic energy e1 है जब lambda 2 से किया तो maximum kinetic energy e2 है आपको work function बताना है तो hc by lambda 1 is equal to work function plus e1 hc by lambda 2 is equal to work function plus e2 आपको क्या निकालना है बड़े ध्यान से terms देखो e1 lambda 1 e2 lambda 2 e1 lambda 1 e2 lambda मैं क्या करता हूँ मुझे इसको minus cancel करना है lambda वाली term को मैं इसको lambda 2 से multiply कर देता हूँ तो यो गया विटा lambda 2 by lambda 1 ठीके या इक काम करलो e1 वाली को lambda 1 वाली से multiply कर दो और इसको lambda 2 से multiply जैसे इसको lambda 1 से multiply करोगे पहली equation को पड़े ध्यान से संजो क्या बन गया hc is equal to work function into lambda 1 plus e1 lambda 1 दूसरा क्या बन गया hc is equal to work function into lambda 2 plus e2 lambda 2 ठीके अब क्या करो दो दोनों को minus कर दो जैसे minus करोगे hc hc कट गया यह भी minus यह भी minus इधर 0 बचा इस is equal to work function lambda 1 minus lambda 2 ठीके प्लस e1 lambda 1 minus e2 lambda उदर ले जाओंगा work function lambda 1 minus lambda 2 is equal to e2 lambda 2 minus e1 lambda 1 यहां से अगर मुझे work function निकालना है तो यह आगया e2 lambda 2 minus e1 lambda 1 divided by lambda 1 minus lambda 2 e2 lambda 2 minus e1 lambda 1 divided by lambda 1 minus lambda 2 fourth option will be our answer thank you अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो आप चैनल को subscribe कर ले लाइक कर ले live av is my referral code इस code का use करने से आपको fee में 10% का off मिलेगा thank you